पार्शुनी पोलिस सिमा के महंदी ग्राम की पास के खेत में बंदे गाय पर मंगलवार के मद्द रात्री में बाग नी हमला कर अपना शिकार बनाया जिसमें किसान का 15,000 रुपे का नुखसानवा है जा बाग का हमला होती देख वहां मौचुत किसान नी बाग पर लाटी से बान को भगानी की कोशिश की पिछले देर दो मैने से बाग नी जंकल छोड रियाशी इलाके में अपना ठेकाना बनाया है जिसके वज़ा से रहा किरों को बाग के दर्शन होने से लोगों में लेकातार भै पनकता जा रहा है जा खेट खलियान में काम करनी वारे मसनुर काम पर जाने से कटा रहे हैं वही पश्योग का शिकार होने से किसानों का आर्थिक दूसान हो रहा है अगर इसी तरह बाग शिकार करता रहा तो कभी भी मनुष्य पर भी हमला कर अपना शिकार बना सकता है जिसकी वज़ा से नया कुन पालोरा, मेंदी, महुली, पेंच, चारगाउं में रहने वाली लोग रास्ते से आने जाने मेर से करता रहे हैं अभी तक बाग ने अने को जानवरों पर हमला कर अपना शिकार बनाया है इसलिए वन विभाग के आला अधिकार्यों को इस बाग को जल से जल पकड़ कर जंगल में चोड़ने की मांग स्तानी को दवारा की जारी है वन विभाग के अधिकारी अनिल भगत और उनकी टीम इस बाग को पकड़ने के लिए बड़े पैमारी पर कारी करी है ज़ा बाग को पकड़ने के लिए वरिश्ट काररेद पारा पर्मिशन बिल्ले से बाग को पकड़ने के लिए वनविभाग के अधिकारी रात देन बाग की खोच में लगे हैं जिसके लिए ड्रोन कैमेरा की भी सहायता से बाग को खोचा जा रहा है वही बाग को पकड़ने के लिए पिंजरा लगाया जा रहा है जिससे रियाशी इलाकों में बाग को पकड़ कर जंकल भी छोड़ने के लिए बन्वी बाग की कर्मचारी अधिकारियत पराप प्रयास के पीचारी है इन बिसंद्युस के लिए पार्शिड इसी रुपेश खंडारी के रिपोर्ट